अमेरिका भार्थ सामरिक साजिधारी फोर्म के शुकर सम्मेलन को रात नो बज़े संबोधित करेंगे परधार मंतरी नरेंद्र मोदी व्यापार और वेश्व सप्लाई चेन में भार्थ की स्थिती पर होगी चर्चा राष्ट्रे शिक्षक सम्मान से सम्मानित होंगे ग्रुग्राम के मनोज लाकड़ा बिना बिजली के चलने वाला मोबाइल टीवी डिवाइस बनाया शिक्षक विभाग ने अपनाया उनका मिड़े मील एप कोरोना की ताजा स्थिती के आंकलन को लेकर हुई स्वास्थे मंत्राले के आधिकारियों की प्रैसवारता देश में 24 गंटों में हुई रिकॉर्ड 11,70,000 लोगों की जाच और कोविड-19 के बीच पटरी पर लोट रही अर्थिववस्था अगस्त में यूपी आई और भी मैप से हुई रिकॉर्ड एक अरब 61 करोर ट्रांजेक्शन नमस्कार मैं सुरेंदर कुमार अब समाचार विस्तार से प्रदामंतरी इन रेदर मोदी आज तीसरे अमेरिका भारत सामरिक साज़दारी फोर्म के तीसरे शिकर सम्मेलन को संबोधित करेंगे सम्मेलन में व्यापार सहित कई क्षेत्रों में सहुग और विश्व की सप्लाई चेन प्रणाली में भारत की स्थिती पर विशेश जोर दिया जा रहा है इस पांच दिवसे शिकर सम्मेलन में शिर्ष स्तर की राजनितिग्य, वरिष्ट सरकारी अधिकारी, व्यापार जगत से जुड़े वैक्ती विशेश भाग ले रहे हैं इस शिकर सम्मेलन का विशे है यूएस इंडिया वीक नविगेटिव न्यू चैलेंजिस इसमें कई विशेश शामिल किये गए हैं जैसे एक वैश्विक वीनिनमान केंदर बनने में भारत की संभावनाई, भारत के गैस बाजार में आवसर, भारत में FDI आकरशित करने के लिए इस अफ डूइंग बिजनेस, तक्नीक ख्षेतर में समान अवसर और चुनोतिया, भा अमेरिका भारत सामरिक साज़दारी फोरम एक गयर लाबकारी संगठन है, जो भारत और अमेरिका के बीच साज़दारी के लिए कारे करता है। रिवाइस में बिजली, कम्प्यूटर और स्मार्ट बोर्ड की जरूरत नहीं पड़ती। उन्होंने बताया कि उनके मार्ग दर्शन में विद्यारतियों ने मिड्डे मील एप बनाया है। इस एप को हर्याना शिक्षा विभाग ने अपना कर सभी स्कूलों में लागू कि पहला एप जो है मिड्डे मील हरयाना एप था जिसमें कि मिड्डे मील की सारी जानकारियां और उसकी सारी कैल्कुलेशन मातर कुछ सेकंड में ही आपके सामने आ जाती थी और इस एप से बहुत बहुत जादा समय अध्यापकों का बचने लगा। मनोज कुमार ने समग्र मुल्यांकन एप, फीस रजिस्टर एप, फंड वे स्टॉक रजिस्टर एप, स्काउट वे गाइड एप, प्रगति पत एप और सोलर हेलमेट भी तयार किया है। मनोज कुमार को प्रदेश के शिक्ष अविभाग द्वारा कई बार सम्मानित किया जा चुका है। कोवीड-19 के खिलाफ देश में जंग जारी है, कोवीड-19 की जांच में देश में अभूत पूर्व विरिथी हुई है। पिछले 24 घंटों में 11.7 लाख से अधिक लोगों की कोवीड जांच की गई है। अब तक कुल 4.5 करोड से अधिक लोगों की जांच हो चुकी है। जो पांच मुख्य बाते हैं वो ये हैं कि अब तक हमने देश में 4.50 लाख से अधिक टेस्ट कंड़क्ट कर लिये हैं। विश्व में अब केवल एक ही देश है जिसने की हमसे जादा क्युमिलिटिव टेस्ट किये हैं। पिछले 24 घंटों में 11 लाख से जादा टेस्ट देश में किये गए। 11,72,000 टेस्ट पिछले 24 घंटे में हुए। ये अपने आप में एक रेकॉर्ड है। रिकवर्ड पेशेंट्स जो हैं जो लोग ठीक हो गए और भले चंगे हो गए उनकी संख्या अब 29,00,000 से भी अधिक हो गई है। 29,70,000 के लगभग पेशेंट्स हैं जो रिकवर्ड हुए हैं। और देश में सिंगल डे की हाईएस्ट रिकवरी कल रिकॉर्ड की गई जबकि 68,584 व्यक्ती रिकवर्ड हुए। सभी राजे कोरोना के खिलाफ मजबूती से संघर्ष कर रहें। देश में पांच राजे ऐसे हैं जिनमें सक्रिय मरीजों का आंकड़ा 62 फिसदी है। बाकी राजेों में सक्रिय मामले घट रहें। देश में कोरोना का रिकवरी रेट 77.09 प्रतिशत हो गया है। जहां की 62 प्रतिशत एक्टिव केस का इन पांच राजेों में है। और एक्टिव केस जब हम आपको कहते हैं तो ये 8,15,538 हैं जैसा मैंने पहले निवेदन किया। तो 8,15,000 जो एक्टिव केस हैं उनके लगभग 25 प्रतिशत केस केवल एक राज्य में हैं महराष्ट्र में। और लगभग 12 प्रतिशत केस अंद्रप्रदेश में हैं। लगबग 12 प्रतिशत केस करनाटक में हैं, लगबग 7 प्रतिशत केस उत्तर प्रदेश में हैं और लगबग 6.5 प्रतिशत केस तमिल नाडू में हैं तो इस प्रकार 5 राज्य मिलकर देश के कुल एक्टिव केसे का 62 परसेंट इन 5 राज्यों में हैं और बाकी राज्यों में ल अगभग 37% एक्टिव केस है। और लेंदेन ऑनलाइन विकल्पों की तरफ बढ़ता आकर्शन इस बात का भी प्रतीक है कि महमारी से उबर कर अर्थ ववस्ता लगातार मजबूत हो रही है। इस बार की परिक्षाओं में पिछली बार के मुकाबले चात्रों की उपस्तिती में दस विकल्पों की तरफ बढ़तार में अर्थ ववस्ता लेंदेन हुआ था। इसे दीका ही अंतर है। उन्होंने का कि सरकार ने चात्रों के हित में परिक्षा करवाने का फैसला लिया था। मैं चात्रों को बहुत बदही देना चाहता हूँ कि उन्होंने इन विसम प्रस्तितों में अपना अध्यन भी क्या और आज परिक्षा में भी वो बैठ रहे हैं और एसे उपी जो जारी वा था उसका अक्षर सा पालन हो रहा है। उन्हें जो भी कदम उठाए वो चात्रों के भौश्य को देखते लिए उठाए। मैंने पहले भी कहा कि चात्रों की सुरक्षा पहला और उसके बाद भौश्या दूसरा इन दोनों को हम छोड़ नहीं सकते। यदि पांसाथ दस प्रतिशत को देखा जाए तो मुश्किल से दस प्रतिशत का अंतर है कि बहुत बड़ी बात है। उच्छतर शिक्षा विभाग ने अंडर ग्रेजविट कक्षाओं के लिए इस बार शेक्षिनिक सत्र दो हजार बीस एक्किस के लिए सेंट्रलाइज ओनलाइन एडमिशन करने का निर्ने लिया है। इसके साथ इसके तहत राजय के सभी सरकारी साहता प्राप्त वैस्वेम पोशित कॉलेजों में एडमिशन के लिए साथ सितंबर से 21 सितंबर तक ऑनलाइन आवेदन किये जा सकेंगे। उन्हेंने बताय कि 22 सितंबर से 25 सितंबर तक आवेदनों वदस्तावयजों की जाच कर मैरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। 26 सितंबर को पहली मेरिट लिस्ट जारी कर दी जाएगी जिसके लिए 29 सितंबर तक फीस जमा करवाई जा सकती है उन्हेंने बताया कि दूसरी मेरिट लिस्ट 30 सितंबर को जारी की जाएगी जिसके लिए 1 अक्तूबर से 5 अक्तूबर तक फीस जमा करवानी होगी प्रदेश की मुख्य सचिव केशनी आनंद अरोडा ने कहा है कि फसल अवशेशों को आग लगाने की घटनाओं पर प्रतिबंद के लिए परतेक गाओं पर नजर रखी जाएगी फसल अवशेशों के परबंदों के लिए सरकार द्वरा किसानों को अनुदान पर क्रिशी उपकरन अपलब्द करवाए गये हैं उन्हें कहा कि इसके बावजूद जो किसान अवशेशों को आग लगाने की कोशिश करेंगे उन पर कारूनी कारणरवाई की जाएगी वे आज वीडियो कॉन्फरेंस से सभी जिलों के उपायक्तों वक्रिशी विभाक के अधिकारियों की बैठक को संबोधित कर रही थी मुखेस अचीव ने कहा कि हर सैक के उपगरही चित्रों वर रिपोर्ट के अनुसार गत वर्ष फसल अवशेशों में आग लगाने के घटनाओं में 68 प्रतिशत की कम ही आई थी इस बार हमें जीरो बर्निंग के लक्षा को प्राप्त करना है कॉन्फरेंस के बाद हिसार की उपायक्त दोक्टर प्रियंका सोनी ने कृष्य अधिकारियों के साथ जिले की स्थिति की समेक्षा की फरिदाबाद के जेसी बोस YMCA विश्व विद्याले ने पहली बार विदेशी विद्यार्थियों को दाकिला देने की शुरूआत की है विदेशी विद्यार्थी प्रवेश के लिए 15 सितंबर तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं कुलपती प्रोफेसर दिनेश कुमार ने श्यक्षणिक सतर 2020-21 के लिए विदेशी विद्यार्थियों का प्रोस्पेक्टर जारी किया कुलपती ने कहा कि अकादमिक, भैग्यानिक और सांस्कृतिक सहोगों को बढ़ावा देते हुए विश्वस्तर पर अपनी उपस्तिती दर्ज कराना विश्विद्याले की प्रात्मिकता है विश्विद्याले ने इंजिनिरिंग पाठेकर्मों में 15% सीटें और अन्य पाठेकर्मों में 5% सीटें विदेशी विद्यार्थियों के लिए आरक्षित की है विश्व विद्याले में किसी भी पार्टेकर में दाखिला लेने वाले विदेशी विद्यार्थियों को वैद स्टुडेंट विजा या रिसर्च विजा और मूल दस्तावेज प्रस्तुत करने होगे जिसके बाद बिना दाखिला उसके बिना दाखिला नहीं होगा विदेशी विद्धार्थियों का दाखला युग्यत्ता परिक्षा की मैरिट पर क्या जाएगा और इसके लिए अलग से कोई प्रवेश परिक्षा नहीं होगी इंजिनिंग में खासकर AICT ने हमें परिमिशन दे है कि we can actually admit foreign students और 15% seats उनके लिए रिजर्व की गई है और fee structure भी बहुत जादा उसमें high नहीं है नॉर्मल fee structure है निउनस्टी का if you compare to other with other institutions और AICT ने engineering के लिए दिया है लेकिन हमने बाकी जो non engineering courses है उसमें भी 5% seat है foreign students के लिए आरक्षित की है प्रदेशी जुड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारे साथ facebook, twitter और youtube के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं हम से जुड़ने के लिए आप हमारे social media हैनल को follow कर सकते हैं केंद सिरकार के कार्मे केवं प्रशिक्षिव विभाग ने 20 नए खेलों के अथलीटों को खेल कोटा का लाब दिये जाने के प्रस्थाव को स्विकार कर लिया है केंद सिरकार के कार्यालियों में प्रतिभाशाली खिलाडियों की नियुक्ति के लिए पात्र खेलों की सूची में अब खेलों की संख्या 43 से बढ़कर 63 हो गई है इसमें मलकम, टग ओफ वोर, रॉल बॉल जैसे स्वादेशी और पारम पर खेल शामिल है इस सूची को पिछली बार अक्तुबर 2013 में संशोधित किया गया था एशवाई खेल वह उलम्पिक जैसी अंतराष्टे परतिसपरदाओं में अच्छा प्रदर्शन करने वाले एथलीटों को खेल कोटे के अंतरगत फायदा मिलेगा उत्तर और दक्षिन हरियाना बिजली वितरन नेगम के बिजली उपभुगता अब डाक घरों में भी अपने बिजली बिल जमा करा सकते हैं बिजली नेगमों को ये परवक्ता ने बताया कि खास्तोर पर ग्रामिनिक शेतर के बिजली उपभोगताओं की सुवीधा को ध्यान में रखते हुए ये निर्णा लिया गया है प्रदेश में डाकघर की 2964 शाखाए हैं जिन मेंसे 2180 ग्रामिनिक शेतरों में हैं जनवरी माह में बिजली वितर नेगमों की CMD शत्रूजित कपूर ने पाइलेट प्रोजेक्ट के तहट पहले यमुना नगर, अंबाला और पंचकुला सरकलों में डाकघर काउंटर से बिजली बिल का भुगतान शुरू करवाया था डाकघरों के इनकाउंटरों पर 20,000 रुपए तक के बिजली बिलों का भुगतान किया जा सकेगा इसके लिए उपभुगताओं से कोई अतरिक तश्वल कर नहीं लिया जाएगा जिससे 331 करोड 49 लाक रुपए का शुद्ध लाब हुआ उप मुख्यमंतरी दूशंत चोटाला ने कहा है कि राजसरकार क्रिशी आधारित उद्योग स्थापित करने पर जोर देगी ताकि प्रदेश के किसानों को उनकी उपज के बेहतर दाम मिल सके उन्होंने का कि वर्तमान सरकार आत्म निर्भर भारत अभियान के तहत क्रिशी आधारित ऐसी प्रयोजनाएं स्थापित करने की योजना बना रही है जिनसे क्रिशी आधार भूत सन्नंचना का और अधिक विकास हो उपमुख्यमंत्रिय ने बताया कि केंध सिरकार ने क्रिशी आधार भूत सन्नंचना कोश के तहत वित्य सुविदा योजना तयार किये डिप्टिजीम ने बताया कि किसानों को खेत परिसंपतियों के पोशन और फसल प्रमंधन के बारे में शिक्षित करने के लिए संगोष्टिया करने का फैसला लिया गया है ये किसानों को उनकी उपज के लिए अधिक मुल्य प्राप्त करने, अपवय को कम करने और प्रंसंसकर्ण एवें मुल्य समवर्धन को बढ़ाने में मदद करेंगी अंत में इस बुल्टन के मुख्य समाचार एक बार फिर अमेरिका भारत सामरिक साज़दारी फोर्म के शिकर सम्मेलन को रात नो बज़े संबोधित करेंगे प्रधारमंत्री नरेंद्रमोदी, व्यापार और विश्व सप्लाई चेन में भारत की स्थिती पर होगी चर्चा राश्टि शिक्षिक सम्मान से सम्मानित होंगे ग्रुग्राम के मनोज लाकडा बिना बिजली के चलने वाला मोबाइल टीवी डिवाइस बनाया, शिक्ष्या विभाग ने अपनाया उनका मिड़े मील एप कोरोना की ताजा स्थिती के आंकलन को लेकर हुई स्वास्ते मंत्राले के अधिकारियों की प्रैसवारता देश में 24 घंटों में हुई रिकॉर्ड 11,70,000 लोगों की जांच और कोविड-19 के बीच पटरी पर लोट रही है अर्थववस्ता अगस्त में UPI और भीम एप से हुए रिकॉर्ड एक अरब 61 करूर ट्रांजेक्शन सुमाचारों में आज इतना ही, नमस्कार झाल झाल झाल